आप कैसे खाते हैं वो उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कि आप क्या खाते हैं, क्योंकि आप और भोजन दो अलग अलग चीजें नहीं हैं। आपका शरीर, जो खाना आप खाते हैं, जिस मिट्टी पर आप चलते हैं, जो पानी आप पीते हैं और जिस हवा में सांस लेते हैं, ये सब आपसे अलग नहीं है। भारत में खमीर वाली एक चीज जिसे रोज नाश्ते में खाया जाता है वो है इडली, डोसा। अगर आप बैंगलोर से ऊपर उत्तर में जाते हैं तो हम इसे नहीं खाएंगे, कम से कम मैं तो नहीं खाऊंगा, क्योंकि एक बात तो ये कि वहां इडली गोल्फ बॉल की तरह दिखती है। दक्षिण में इडली फूल की तरह लगती है। जैसे ही आप उत्तर की ओर जाते हैं ये गोल्फ बॉल बन जाती है। आप उसके साथ खेल सकते हैं और वो ये भी नहीं जानते कि इसे कितना फर्मेंट करना है। हमेशा इसे बहुत ज्यादा फर्मेंट किया जाता है। तो दक्षिण में वरना घर की हर महिला जानती थी, वो हमेशा इस छोटी उंगली से वो इसे इस तरह छूकर, नहीं, इसका इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, वो आसानी से जान जाती है। या अगर आप बहुत संवेदनशील नहीं हैं तो आप इसे सूंघते हैं। अगर ये एक सीमा से ज्यादा हो गया है तो आपको पता चल जाएगा कि ये उससे ज्यादा फर्मेंट हो गया है जहां आपको इसे नहीं खाना चाहिए। तो इस तरह की खमीर वाली चीजें हम अपने फूल देने वाले पौधों को देते हैं, क्योंकि जब उन्हें ऐसा फर्मेंटेड घोल मिलता है तो वो बेहतर फूल देते हैं। तो जब हम देखते हैं कि ये ज्यादा फर्मेंट हो चुका है तब हम उसे नहीं खाते। अगली चीज है दही, या जिसे आप योगर्ट कहते हैं। इसे सिर्फ रात भर फर्मेंट किया जाता है। ये खाने में मीठा होना चाहिए। अगर ये खट्टा हो गया है, थोड़ा खट्टापन ठीक है। अगर ये ज्यादा खट्टा हो जाता है तो हम नहीं खाएंगे, क्योंकि अगर आप इसे एक सीमा से ज्यादा फर्मेंट करते हैं तब ये अपना खुद का बायोम बना लेता है, आपके बायोम को सहारा नहीं देता। थोड़ा खमीर ऊर्जा बढ़ाता है मौजूदा चीजों में जो इसे आपके पेट या आपकी पाचन नली में भी फर्मेंटेशन होता है। लेकिन ये एक फर्मेंटेशन एक तरह का कल्चर है, ठीक है? क्या ये सही शब्द है सर? ये जीवाणुओं की वृद्धि है। अगर आपको खाना ही है तो थोड़ा सा दही, लेकिन वो भी सिर्फ रात भर ही जमाया जाता है, छह से आठ घंटे। अगर गर्मी है तो बस चार से पांच घंटे। हम इस तरह बहुत सावधानी से जमाते हैं। अगर लोग गर्मियों में दोपहर एक बजे खाना चाहते हैं तो वो इसे सुबह आठ नौ बजे जमाएंगे, क्योंकि तापमान ज्यादा है।
If people want, they will ferment because if it's
अगर मौसम ठंडा है तो वो रात को सोने से ठीक पहले इसे जमाएंगे, अगले दिन ये तैयार हो जाएगा। और इस फर्मेंटेड खाने से आप कैसे पेश आते हैं? हमारे घरों में अगर दही जम गया है तो आप उसमें परोसने वाला चम्मच इस तरह से नहीं डाल सकते। आपको एक तरफ से धीरे से लेना होगा। हमेशा वो हमें बताते थे, ये जीवित है, आपको इसे आहिस्ता लेना चाहिए। बस एक तरफ से आप इसे लें और फिर खाएं, क्योंकि ये जीवन है, ये जीवित है। तो आप इसमें चम्मच बस कैसे भी नहीं घुसेड़ सकते।